बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Mathematics for class 10, unit 7, introduction to trigonometry. आज हम इसमें ये टॉपिक कवर करेंगे। Number first, what is arc of the circle, second, how to find the length of an arc of the circle, और लास्ट में हम exercise 7.2 question number 1, 2 and 3 करेंगे। तो फर्स्ट हम आते हैं what is an arc of the circle. ठीक है, arc of the circle क्या है हमारे पास? Arc of a circle is a part of circumference. आप लोगों के पास अगर एक कोई सर्कल हो और उसका सरकमफ्रेंस का एक पार्ट, एक हिस्सा, इसको हम क्या कहते हैं? Arc of a circle. मसलन हमारे पास ये एक सर्कल है, ठीक है, इसमें अगर आप लोग चेक करें, यहाँ पे हमारे पास लेट्स से ये दो पॉइंट्स मैं ले रहा हूँ, मींस लेट्स से ये आप लोगों के पास पॉइंट ए और इस सरकमफ्रेंस पे मैं ये दूसरा पार्ट ले रहा हूँ, ठीक है, ये आप बी। ये अगर आप लोग चेक करें, यहाँ से ये कंप्लीट ये फासला, ये डिस्टेंस, ये आप लोगों का सर्कल का सरकमफ्रेंस कहलाता है, ठीक है। जबकि इस सरकमफ्रेंस का कोई भी पार्ट, कोई भी दो पॉइंट्स के दरमियान हिस्सा, मसलन लेट्स से ये अब ए बी, ये ये अगर आप लोग चेक करें ये portion, so this is called arc of a circle, ठीक है। इस सर्कल का ये क्या है? आर्क है। मींस आर्क क्या होगा? ये आप लोगों का पूरा सरकमफ्रेंस आ रहा है, इस सरकमफ्रेंस का कोई भी पार्ट आप ले ले, so that will be called arc of a circle. अब इसी तरह अगर आप लोग ये चेक करें, मींस ये बी से वापस ए की तरफ, तो ये भी सरकमफ्रेंस का एक पार्ट आप लोगों के पास आ रहा है, ठीक है, ये पोर्शन छोड़ के। सो ये पोर्शन, ये ये वाला पोर्शन, इसको हम माइनर आर्क कहते हैं, जबकि ये वाला जो बड़ा हिस्सा है इसको हम मेजर आर्क कहते हैं, ठीक है। सो ए बी के दरमियान ये डिस्टेंस आप लोगों के पास आर्क आ रहे हैं। नेक्स्ट हम आते हैं how to find the length of an arc. एक आर्क का लेंथ हम किस तरह मालूम करेंगे, ठीक है। हम ऑलरेडी अगर लेट से हमारे पास ये ए बी के दरमियान ये डिस्टेंस को, इस लेंथ को मैं एल से डिनोट कर देता हूँ। सो ये इसको मैं एल से डिनोट कर रहा हूँ। अब लेट से ये आप लोगों का सर्कल का सेंटर आ रहा है जिसको मैं ओ से डिनोट कर रहा हूँ। सो ओ बी, ओ बी या ओ ए के दरमियान ये आप लोगों का क्या आ रहा है? ये आप लोगों का सर्कल का रेडियस आ रहा है जिसको हम आर से डिनोट करते हैं, ठीक है। सो और इसमें आप लोगों के पास ये जो थीटा आ रहा है एंगल, ठीक है, इसको हम थीटा से डिनोट करते हैं। सो लास्ट वीडियो में हमने रेडियन का डिफिनीशन पढ़ा था कि radian is equal to the length of an arc A B, ये ए बी के दरमियान जो लेंथ है आर्क का length divided by the radius of the circle. So radian को लेट से चलो हमने इसको थीटा से डिनोट किया था। So theta is equal to Length of the arc, इसको हमने एल से डिनोट किया हुआ है, ए बी के दरमियान जो ये लेंथ आ रहा है इसको मैं एल से डिनोट कर रहा हूँ, divided by radius of the circle that is equal to R. So या इसको हम इस तरह भी लिख सकते हैं कि L is equal to R theta, L is equal to R theta, where theta is the angle in radian. R आप लोगों का क्या होगा, रेडियस होगा, रेडियस ऑफ द सर्कल, जबकि L is the length of the arc A B, ठीक है। अब इन तीनों में से अगर आप लोगों को कोई भी दो वैल्यूज़ गिवन हो तो थर्ड आप लोग मालूम कर सकते हैं विद यूजिंग दिस फार्मूला, ठीक है। इस रिलेशन को आप यूज़ करके आपको अगर दो वैल्यूज़ गिवन है तो थर्ड आप मालूम कर सकते हैं, कोई भी दो वैल्यूज़ गिवन हो तो थर्ड आप लोग मालूम कर सकते हैं। सो Exercise 7.4 की तरफ आ रहे हैं। इसमें फर्स्ट क्वेश्चन में कह रहे हैं कि find L, L means length of the arc, ठीक है। और आप लोगों को थीटा गिवन है पाई डिवाइडेड बाय 6 रेडियन और आर गिवन है 2 सेंटीमीटर। सो अभी हमने पढ़ लिया है कि length of the arc L is equal to pi R, ठीक है, थीटा इंटू आर या आर थीटा। सो एल हमने मालूम करना है। सो आप लोगों को थीटा गिवन है that is pi pi divided by 6 radian multiply by R, R is 2 centimetre, ठीक है। सो ये आप 2 कैंसिल कर सकते हैं 6 के साथ, सो दिस में पास एल वो हो जाएगा that is pi by 3, ठीक है। लेकिन यहाँ पे हमने, चलो यहाँ पे ये आप इस तरह भी लिख सकते हैं, लेकिन आप पाई की कीमत आप लोगों को पता है कि that is 3.1415 divided by 3। तो इसको अगर आप कैलकुलेटर के थ्रू सॉल्व करें so you will get the answer 1.047, ठीक है। और चूंकि आप लोगों को रेडियस सेंटीमीटर में गिवन है तो यहाँ पे भी आप लोगों का लेंथ जो होगा वो सेंटीमीटर ही में होगा। सो आप लोगों के पास आर्क ऑफ द लेंथ आप लोगों के पास ये आ जाएगा। अच्छा, इसका सेकंड पार्ट आप लोगों को डिग्री में गिवन है दैट इज थीटा आप लोगों को डिग्री में गिवन है दैट इज 30 डिग्री, ठीक है। सो या तो ये है कि आप इसको रेडियन में कन्वर्ट करें क्योंकि फार्मूला आप लोगों का रेडियन में है। सो रेडियन में कन्वर्ट करने के लिए आप लोग क्या करोगे, 30, ये हम प्रीवियस वीडियो में कर चुके हैं, ठीक है। 30 मल्टीप्लाई बाय पाई डिवाइडेड बाय 180 डिग्री, ठीक है। सो अगर आप इसको पाई से मल्टीप्लाई करोगे, 180 से डिवाइड करोगे तो ये रेडियन में कन्वर्ट हो जाएगा। सो 30 डिग्री ये 0 0 के साथ कैंसिल होगा, 6 3 आर 18। सो मीन्स आप लोगों के पास जो एंगल आप रेडियन में आएगा दैट इज पाई डिवाइडेड बाय 6। वैसे आप फार्मूला भी आप डिग्री में कन्वर्ट कर सकते हैं, लेकिन वो आप लोगों के कोर्स से आउट है, उसको मैं अभी एक्सप्लेन नहीं करवा रहा हूँ। सो थीटा आप लोगों के पास डिग्री में गिवन था, उसको हमने रेडियन में कन्वर्ट कर दिया और ये प्रोसेस हम प्रीवियस एक्सरसाइज में पढ़ चुके हैं, ठीक है। सो अगर आप वो वीडियो नहीं देख चुके तो मैं आई कार्ड और डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ, वहाँ से आप लोग वो वीडियो चेक करें, ठीक है। नाउ और आर आप लोगों को गिवन है, आर आप लोगों को गिवन है that is six centimetre. So we have to find L, ठीक है। एल हमने क्या करना है, मालूम करना है, एल रिक्वायर्ड है। सो, अभी हमने फार्मूला पढ़ा था कि L is equal to, L क्या रिप्रेजेंट करता है, length of the arc is equal to R theta, ठीक है। अब आर आप लोगों को गिवन है that is six centimetre, six multiply by theta अभी हमने मालूम कर दिया that is five by six, ठीक है, रेडियन में कन्वर्ट करने के बाद। सो, अब सिक्स आप इस सिक्स के साथ कैंसिल कर सकते हैं। सो मीन्स एल आप लोगों का क्या रहे, that is pi. Length आप लोग द आर्क आप लोगों के पास पाई आ रहे, लेकिन पाई की कीमत अगर आप इसको रियल नंबर में कन्वर्ट करना चाहते हैं
तो पाई आप लोगों के पास आ रहा है three point one four one five और ये आप लोगों को रेडियस सेंटीमीटर में गिवन है, तो आप लोगों के पास एल भी सेंटीमीटर में आ जाएगा, ठीक है। सो that
सो थर्ड पार्ट को आप लोग खुद ट्राई कर ले, सिंपल है, आसान है, ठीक है। फार्मूला वही आप लोगों का आ रहा है कि L is equal to R theta, ठीक है। अच्छा, Question No 2 में कह रहे हैं कि फाइंड थीटा when, हमें गिवन इस वक्त लेंथ गिवन है, ठीक है, length of the arc given है और रेडियस ऑफ द सेंटर हमें गिवन है। मींस एल आप लोगों को गिवन है दैट इज फाइव सेंटीमीटर और साथ साथ हमें रेडियस भी गिवन है, ठीक है, रेडियस आर गिवन है दैट इज टू सेंटीमीटर। और हमने क्या मालूम कर दें, we have to find theta, ठीक है, मींस एंगल हमने रेडियन में मालूम करना होगा। सो मींस आप लोगों को फार्मूला याद है कि L is equal to R theta, चूंकि हमें थीटा चाहिए, so dividing both the side by L, sorry R, R से डिवाइड करें, सो ये आर आर के साथ कैंसिल हो जाएगा, so theta will be equal to L by R, और एल हमें गिवन है कि that is five divided by two, five को अगर आप टू से डिवाइड करोगे तो टू टू ज़ार फोर, वन कैरी हो जाएगा, वन डिवाइड नहीं होता, सो ज़ीरो मीन्स टू पॉइंट फाइव। और ये चूँकि थीटा आप कर रहे हैं तो इसका रिजल्ट आप लोगों के पास रेडियन में आएगा। रेडियन को मैं चलो आर ए डी से डिनोट कर रहा हूँ, ठीक है। So this will be your answer. Second part में कह रहे हैं कि आप लोग क्या करो, मीन्स हमने थीटा मालूम करना है और जबकि हमें गिवन एल है, एल आप लोगों को गिवन है दैट इज थर्टी सेंटीमीटर और आर आप लोगों को गिवन है that is six centimetre. So means अगर आप लोग, हमें फार्मूला याद है कि L is equal to R theta. अब चूंकि हमें थीटा चाहिए, so dividing both the side by R, ठीक है, इसको भी आर से डिवाइड करें, इसको भी आर से डिवाइड करें, ये आर और ये आर कैंसिल हो जाएगा। तो this means theta is equal to L by R. So L आप लोगों को यहाँ पे गिवन है, L is what, L is thirty, thirty divided by six, so that is equal to five. So means theta आप लोगों के पास आ जाएगा फाइव रेडियन, ठीक है, फाइव रेडियन। थर्ड पार्ट आप लोग खुद ट्राई कर ले। नंबर थ्री में कह रहे हैं कि फाइंड आर। अब यहाँ पे आप लोगों ने आर मालूम करना है, जबकि आप लोगों को थीटा गिवन है पाई बाई सिक्स रेडियन और एल गिवन है टू सेंटीमीटर, ठीक है। सो हमने फार्मूला पढ़ा था कि L is equal to R theta, चूंकि अभी हमें आर चाहिए, so dividing both the side by theta, इसको भी आप थीटा से डिवाइड करें, सो इसको भी डिवाइड करें, थीटा थीटा आपस में कैंसिल हो जाएगा। This implies that R is equal to L divided by theta, ठीक है। अब आर आप लोगों के पास हो जाएगा, एल गिवन है, एल हमें गिवन है that is two divided by pi divided by six, ठीक है, पाई डिवाइडेड बाई सिक्स। सो हमें चूँकि डिनोमिनेटर को ऊपर न्यूमिनेटर में शिफ्ट करने के लिए हम इसका रिसिप्रोकल लेके मल्टीप्लाई कर देंगे, डिवाइड मल्टीप्लाई में डिवाइड हो जाएगा और इसका रिसिप्रोकल लेंगे, ठीक है, that is six divided by five, ठीक है। सो दिस मीन्स के twelve divided by pi, pi is, pi की कीमत मैं पुट कर रहा हूँ थ्री पॉइंट वन फोर वन फाइव, ठीक है। सो अगर आप इसको कैलकुलेटर से डिवाइड करोगे so you will get three point eight one nine आ रहा है, तो इसको मैं टू कर देता हूँ, ठीक है। So that is three point one eight two. अच्छा, सेकंड पार्ट में हमें गिवन है that theta is equal to three and half, ठीक है, वन बाई टू रेडियन। अब इसको आप इस तरह भी लिख सकते हैं, three two ज़ार six, six plus one seven divided by two, ठीक है। सो ये आप लोगों को रेडियन में गिवन है, थीटा हमेशा रेडियन में गिवन होगा, अगर डिग्री में है तो आप इसको रेडियन में कन्वर्ट करोगे। और इसी तरह एल भी हमें गिवन है, L is four by seven, ये मीटर में गिवन है, ठीक है। सो हमसे पूछा जा रहा है कि आप लोग क्या करो, आर रेडियस मालूम करो। सो हमने पढ़ा था कि L is equal to R theta, चूँकि हम आर मालूम कर रहे so dividing both the side by theta. So यहाँ पे आप लोगों का थीटा कैंसिल हो जाएगा और आप लोगों का आ जाएगा कि R is equal to L by theta. So L आप लोगों को गिवन है four by seven, four by seven centimetre divided by, sorry ये मीटर में, ठीक है, डिवाइडेड बाय थीटा। थीटा आप लोगों के पास है seven divided by two. So चूँकि ये डिवीजन फॉर्म में है तो इसको हम ऊपर शिफ्ट करके इसके मल्टी रेसिप्रोकल से मल्टीप्लाई कर लेंगे। मींस आर आप लोगों के पास फोर बाई सेवन अपनी जगह, और इस डिनोमिनेटर में को मैं ऊपर शिफ्ट कर रहा हूँ तो इसको मैं मल्टीप्लाई फॉर्म में इसका रेसिप्रोकल लूँगा, तो that is two divided by seven, और यहाँ से आप लोगों के पास रिजल्ट आ जाएगा eight divided by forty nine, seven seven are forty nine. अब एट को आप फोर्टी नाइन पे डिवाइड करो, so you will get means zero point one six three two, this will be the answer. लेकिन यहाँ पे चूंकि मीटर्स में गिवन है तो आप लोगों का आंसर भी मीटर में होगा। पार्ट थ्री की तरफ आ रहा हूँ, इसमें आप लोगों को थीटा गिवन है that is three pi divided by four, और एल आप लोगों को गिवन है fifteen centimetre. You have to find the radius, means R आप लोगों ने मालूम करना है, ठीक है। अभी हमने पढ़ा है कि R is equal to L over theta, ठीक है। एल आप लोगों को गिवन है fifteen centimetre, so means fifteen divided by theta, theta is what, three pi divided by four. So ये हम ऊपर शिफ्ट करेंगे, that is fifteen, means R आप लोगों का क्या हो जाएगा फिफ्टीन, और इसको मैं ऊपर शिफ्ट करवा रहा हूँ तो इसका रिसिप्रोकल लूँगा, मीन्स फोर आप लोगों का न्यूमिनेटर में चला जाएगा जबकि डिनोमिनेटर में आप लोगों का थ्री पाई, ठीक है। इस थ्री को आप यहाँ से कैंसिल करवा सकते हैं, थ्री फाइव ज़ार फिफ्टीन, ठीक है। So five four ज़ार twenty, twenty divided by pi. Now putting the value of pi, which is twenty divided by one.
Sorry three point one four one five. अब आप इसको डिवाइड करें, ट्वेंटी को आप इस पर डिवाइड करें, means equal to six point three six six three, ठीक है। सो ये यहाँ पे आप लोगों को सेंटीमीटर में गिवन है, तो ये रिजल्ट भी आप लोगों का क्या होगा, सेंटीमीटर ही में होगा। आज के लिए इतना ही काफ़ी, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में बाकी क्वेश्चन करेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।